यशायाह भविश्वक्ता की पुष्तक अध्याए ग्यारह तब इशे के ठुटे में से एक डाली फुट निकलेगी और उसकी जड़ में से एक शाका निकल कर फ़लवंत होगी और यहोवा की आत्मा बुद्धी और समझ के आत्मा युक्ती और पराकरम के आत्मा और यहोवा के ज्यान और भई के आत्मा उस पर ठैरी रहेगी और उसको यहोवा का भई सुगंद सा भाएगा और वहा न तो मुह देखा न्याय करेगा और न अपने कानों के सुनने के परन्तु वह कंगालों का न्याय धर्म से करेगा और पृत्वी के नम्र लोगों के लिए खराई के निर्ने करेगा और वह पृत्वी को अपने वचन के सोटे से मारेगा और अपने फूक के जोके से दुष्ट को मिटा डालेगा और उसकी कटी का फेटा धर्म और उसकी कमर का फेटा सच्चाए होगी, सो हुटडार के भेड के बच्चे के संग रहा करेगा, और चीता बकरी के बच्चे के साथ बैठा रहेगा, और बच्चडा और जवान सिहं और पाला पोसा हुआ बैल तीनों इकटे रहेंगे, और छोटा लड़का उसकी अगुवाई करेगा, और ग दूद्ध प्यूवा बच्चा करेट के बिल पर खेलेगा, और नाक के बिल में दूद्ध छुडाया हुआ लड़का हाथ डालेगा, मेरे सारे पवित्र परवत पर न तो कोई दुख देगा और न हानी करेगा, क्योंकि पृत्वी यहवा के ग्यान से ऐसी भर जाएगी, ज जब राज्यों के लोग ढूंडेंगे, और उसका विश्राम स्थान तेजो में होगा, उस समय प्रभू अपना हाथ दूसरी बार बढ़ा कर अपनी प्रजा के बचे हुए को जो रह जाएंगे अर्शूर और मिस्र और पत्रोस और कूश और एलाम और शिनार और हामात और स इस्रायल के सब निकाले हुएं को और यहुदा के सब बिखरे हुएं को पुत्वी की चारो दिशाओं से इकटा करेगा, और एफ्रेम फिर ढहा न करेगा, और यहुदा के तंग करने वाले काट डाले जाएगे, न तो एफ्रेम यहुदा से ढहा करेगा, और न यहुदा ए और अम्मोनी उनके अधिन हो जाएगे और यहोवा मिस्र के समुद्रे की खाड़ी को सुखा डालेगा और महानत पर अपना हाथ बढ़ा कर प्रचंद लोहू से ऐसा सुखाएगा कि वह साथ धार हो जाएगा और लोग जोता पहने हुए भी पार हो जाएगे और उसकी प्रज हो के लिए अश्यूर के एक ऐसा राजबार्ग होगा जैसा मिस्र देश से चले आने के समय इस्राइल के लिए हुआ था